सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटस वीडियोस को देखने के लिए हेलो एंड वेलकम टू लवनीश सरकी क्लास आज की ये शिक्षा निदेशाले राश्टे राज़ानिक शेतर दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नमबर दो जो की कक्षा आठवी के विध्यारतियों के लिए है यह ली गई है गणित विशे से और आज इसमें हम बहुत ही दिखिएगा तभी आपको समझ में आएगा तो आज का जो टॉपिक है वो है लगुत्तम समाप वर्तिया और महत्तम समाप वर्तक जो की बहुत ही एक बार समझ में आ जाएं तो बहुत असान लगेगा आपको लगुत्तम समाप वर्तक कहते हैं और महत्तम समाप वर्तक इसको हम HCF कहते हैं, ठीक है, तो चलिए शुरुबात करते हैं मेरे साथ, और समझने की कोशिश करते हैं, प्रिये विध्यार्तियों, आज हम लगुतम समावर्ते और महतम समावर्तक को दोहराते हैं, कोई भी दो प्राकर्तिक संख्याइं सोचो और बताओ, प्राकर्तिक मैंन गुननखंड और गुनज भी बताएं, गुननखंड क्या होते हैं, यानि वो संख्या कितने नंबर से डिवाइड हो सकती है, यानि भाग हो सकती है, वो संख्या कौन-कौन सी संख्या से भाग हो सकती है, उसको हम कहते हैं गुननखंड, तो देखते हैं 18, देखें 18 जो एक स इससे भी आपको समझ में आजाइगा कि 18 कौन कौन से पहाड़े में आता है। एक में आता है, दो में आता है, 2-6 तीन में भी आता है 3-6 이제 6 के पहाड़े में भी आता है 9-9 अठारा जैसा कि यहांपर करके भी दिखा रखा है ।क देखे .. यानि जिस जिस पहाड़े में वहाटा है, हमें वह संक्याएं लिखनी है या जिस से भाग हो जाये, दोनों में बात एक है इसी तरहिजभीक को भी देखिए, तो 24 कॉन 24 कॉन कॉन्से पहाड़े में आठाखोचिक है एक तो एक के पहाड़े में आएगा 1 24 के पहाड़े में तो वो आता ही है, 24 एकम 24 तो इस तरह से ये इसके गुननखंड हो गए, एक, दो, तीन, चार, छे, आट, बारा और 24 ये होते हैं गुननखंड और गुनज क्या होते हैं, दो चीजे में हम आज सीख रहे हैं, गुननखंड और गुनज, गुनज का मतलब होता है कि हम आगे उसका पहाड़ा पढ़ दें, यानि उतनी ही उतनी संख्या उसमें एड-ड क और 18 जोड़ दिया 72, फिर इस तरह से हम 90, 108, 120, 14, 162, 180, 198, 216, और 100, जितना मर्जी आप जोड़ते जाओ, इसको हम कहते हैं गुननज, यानि की मल्टिपल, इंग्लिश में बोलते हैं मल्टिपल, यानि 18 के मल्टिपल, जब हम 18 में ही अगली संख्या जोड़ दें, 18 जोड जोड़ते चले जाते हैं, उसको हम गुनज कहते हैं, इसी तरह 24 के गुनज, अब समझ में आया, 24 होता है, फिर 24 में 24 जोड़ा 48, फिर 24 जोड़ा 72, फिर 24 जोड़ा 96, इस तरह से 24 जोड़ते जाओगे, इस सारे इसके मल्टिपल आपके सामने आते जाएंगे, तो गुननख जो 18 और 24 है, उसके सामानने गुननखंड और गुनज भी बताने, सामानने का मतलब जो दोनों में आ रहे हैं, गुननखंड कौन कौन से दोनों में एक जैसे आ रहे हैं, और गुनज कौन कौन से दोनों में एक जैसे आ रहे हैं, तो देखे, 18 और 24 के सामानने गुननखंड लेकिन उपड़ से देखेगा δोनों के हमने निकाले थे ना, एक एक भी दोनों में था, दो भी दोनों में ही था, तीन भी दोनों में था और छै भी दोनों में ही था, तो इस तरह से 18 और 24 का Merciम समापवर तक 6 होगा, हमने सबसे बड़ा समाने गुननखंट क्यों लिया, सबसे छोटा क्यों नहीं लिया फिर 18 और 24 के समाने गुनज आप देखेंगे दोनों में 72 कॉमन है 144 भी कॉमन है और 216 भी कॉमन है लेकिन जब हम ELSEUM लेंगे तो हम 72 लेंगे तो हमने चोटा समाने गुनज क्यों लिया सबसे बड़ा क्यों नहीं लिया यहीं पर ही प्रश्न उठता है और इसी को ही सुल्जाने के लिए आज हम इस वक्षीट को कर रहे हैं देखिए महत्तम समावर्तक और लगुत्तम समावर्त्य के लिए कुछ अन्यविधिया भी है और इन में से एक है अभाजे गुनन खंडन जिसके अनुसार सबसे पहले हम एक पद को अभाजे गुनन संख्याओं के गुनन फल के रूप में लिखते हैं क्योंकि अभी उपर जो मैं आपको बतार था है HCF का मतलब होता है यानि जो इसमें सबसे बड़ा हो और LCM का मतलब होता है कि दोनों के जो कॉमन है उसमें सबसे छोटा कौन सा है आई बात समझ में चलिए अब हम LCM निकालना सीखते हैं आकर LCM कैसे निकालते हैं देखते हैं देखो आपने करना क्या है 18 और 24 दो संख्याओं थी पहले 18 को ल सबसे पहले 2 से शुरू किया करो हमेशा 9 के पहड़े में आता है तो 9 दुनी 18 9 गुणा 2 18 अब ये 9 जो है वो 2 के पहड़े में आता है नहीं 3 के पहड़े में आता है आता है 3 तीया 9 हो गया अब इस 3 को खतम करना है 3 का पहड़ा 3 जो है 2 के पहड़े में आता है नहीं 3 के प हम इसको रोक देते हैं, यानि सबसे आखरी में एक आना चाहिए, अब 24 को देखते हैं, 24, दो के पहाड़े में आता है, अगर करेंगे कोशिश, तो दो से भाग हो जाएगा, पहाड़े में आए या भाग हो जाए एकी बात है, हाँ, 12 से हो सकता है, 12 दूनी, 24, तो 24 खतम आता है, 12 या 6, तो 6 की बजाए रह गया, 3, अब 3, दो के पहाड़े में आता है, या 2 से भाग होता है, नहीं होता हूँ, 3 से भाग होता है, होता है, 3 एक हम, 3, तो एक आ गया, फिर हम इसको यहीं छोड़ देंगे, ठीक है, अब ये तो ये हो गया, अब दूनों इसी तरह स जब हमें महत्तम समापवर्तक निकालने, ये तो हो गया, LCM, या लगुत्तम समापवर्तक, और SCF निकालने के लिए क्लिए क्या करना है, देखो, वही, पहले जो यहां पर आप जो संख्याएं आई है, इनको आपने लिखना है, ठीक है, तो देखो, 18 के जो गुननफल, जो फिर तीन, फिर दो, तो हम लाइन वाइस चलते हैं, इस तरह से हमने चारों को लिख दिया, एक, तीन, तीन और दो को, सही धंग से लिखना है, 24 वाले लिखने है, पहले एक लिख दिया, फिर दो तीन बार है, तो तीन बार लिख दिया, फिर एक तीन भी है, तो इस तरह से अगर आप इनको गुणा भी करके देखेंगे तो आपका वो यूतर आएगा एक दुनी दो, दो तिया छे, छे तिया अठारा और एक दुनी दो, दो दुनी चार, दुनी आठ, तिया चौबिस अब हमें क्या करना है, महत्म समापवर तक HCF क्या होता है तो जो एक एक जैसे हैं दोनों, एक तो ये दोनों एक जैसे हैं, ये दोनों एक जैसे हैं, बाकी और कोई जोड़ा नहीं मिल रहा और ये दोनों एक जैसे हैं तो क्या निकल कर आया? एक, दो और तीन तो कितना उतर आया? छी इस तरह से ये HCF होता है या महत्तम समाबवर्तक होता है ठीक है? और लगहत्तम समाबवर्तक निकालने के लिऎ हम दोनों संख्याओं के सभी गुनन फलों को गुणा करते हैं मगर समान्य गुनन फलों को केवल एक ही बार गुणा करते हैं तो देखो HCF में तो हमने जोडे बनाए थे और उसमें से हमने एक एक लिया था तबी हमारा एक गुणा दो गुणा तीन HCF बना था महतम समापवर्तक बना था छे लेकिन जब हम LCM निकालते हैं तो हम क्या करते हैं कि हर एक जोडे में से तो एक लेते हैं और बाकी जितने बच जाते हैं उनको as it is ले लेते हैं जैसे इसमें से एक ले लिया इसमें से हमने एक वाला दो ले लिया ठीक है फिर इसमें से एक तीन ले लिया और बाकी बचे हमारे पास ये वाला दो, गुणा ये वाला दो, गुणा ये वाला तीन इस तरह से हमें इसको लिखना है तो 1-2-2, 2-2-4, 4-2-8, 8-3, 24 और 24-3, 72 यह इसका LCM है या लगुत्तम समापवर्तक है अब आपको समझ में आया, अब हम बहुत जल्दी से इसके कोशन आंसर समझने की कोशिश करेंगे तो देखिए, आओ कुछ प्रश्न करें, अब ध्यान से देखिएगा, जैसे की सबसे पहले प्रश्न है निमलिखित संख्याओं के गुननखंड बताएं नो, तेरा, सोला, बाईस और पचास इसके हमें गुननखंड बताने है तो इसके हमें गुननखंड बताने है जैसा की हमने वीडियो के सबसे पहले पार्ट में सीखा था नो के गुननखंड यानि नो किन-किन संख्याओं से भाग होता है यह किस पहाड़े में आता है दोनों बात एक ही है देखिए एक के पहाड़े में आता है दो के पहाड़े में आता है नहीं तीन के पहाड़े में आता है तीन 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 नो ठीक है फिर चार के पहाड़े में पांच में नहीं आता, छह में नहीं आता, शाथ में नहीं आता, सीधा आता है, नौ के पहाड़े में, ठीक है, तो ये हो गए इसके गुननकर, फिर तेरा के गुननकर, एक के पहाड़े में तेरा आता है, क्योंकि हर संख्या एक से तो भाग जरूर होती है, और फिर वो तेरा से ही होता है, 13 के पहड़े में ही 13 आता है, बाकि किसी पहड़े में नहीं आता है, इसके बाद है 16, 16 एक के पहड़े में हमेशा एक तो जरूर आएगा, फिर 2 के पहड़े में आता है, 2, 8, 16, फिर 3 के पहड़े में नहीं आता है, 4 के पहड़े में आता है, 4, 4, 16, 5 के पहड़े आठ और सोला, ये इसके गुननखंड है, फिर बाइस, बाइस के गुननखंड, एक तो आएगा ही आएगा, दो के पहाड़े में बाइस आता है, अगर हम ग्यारा से भाग कर दें इसको, तो आता है, फिर सीधा अगर हम पहुंचेंगे, तो ये किस में आएगा सीधा, लिख दू, एक, दो, ग्यारा और बाइस, और सबसे आखरी में है पचास, एक के पहाड़े में आता है, दो से भी भाग हो जाता है, ठीक है, पचिस दूनी पचास होता है, फिर पांच से होता है, पांच धाम पचास, फिर सीधा आजाएंगे, पचिस से होता है, पचिस बारा गुणज बताएं, यानि कि 7 को आप बारा तक गुणा करते चले जाएंगे, 11 को गुणा करते चले जाएंगे, 19 को गुणा करते चले जाएंगे, 21 को गुणा करेंगे, 12 बार और 25 को, इस तरह से आपके ये जो है गुणज आ जाएंगे, अब आपको क्या करना है, 7, 11, 19 इक्किस और पच्चिस के गुणज बताने यानि कि और कौन से पहले बारा गुणज यानि बारा बार आपने हर संख्या को गुणा करना है तो देखिए क्या होगा इसका एक तो साथ आ गया फिर साथ को दो से किया 14 फिर 3 से किया 21 चार से किया 28 फिर 5 से किया 35 फिर 42 फिर 49 फिर 56 फिर 63 फिर 70 फिर 77 और फिर 84 ये इसके गुणज है क्या है गुणज उसके बाद 11 का हम करेंगे 11 का कौन कौन सा आएगा आप देखिए बहुत असान है 11 का तो 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, 110 फिर 11 को 11 से मल्टिप्लाई करना है और 11 को 12 से मल्टिप्लाई करना है फिर आगे 121, 121 और 132 इस तरीके से आपको सभी के गुणज लिखने हैं फिर इसके बाद आपको 19 के लिखने हैं आप इस तरीके से आपको करते चले जाना हैं क्या आप कर सकते हैं तो मैं आपको 3 करवाऊंगा बाकी 21 और 25 के आप खुद से करेंगे तो अब आपको 19 के गुणज लिखने हैं तो देखिए 19 के गुणज क्या क्या बनेंगे एक तो 19 तो बनेगा ही बनेगा फिर 38, 57, 76, 95, 114, फिर 133, 152, 171, 190, 209 और और 228 अब बाकी के 21 और 25 के आप खुद से करेंगे बिल्कुल ऐसे ही गुणा करके बारा बार गुणा करना है 21 को 1 से 21 को 2 से 21 को 3 से इस तरीके से आप ऐसे इसको करते चले जाएगा अब ये मैं मौका आपको दे रहा हूं ठीक है इस तरह से आपको आगे करते चले जाना है 12 तक, अब है तीसरा प्रशन, प्रथम 5 प्राकर्तिक संख्याओं का सबसे छोटा समान्य गुननखंड बताएं, ठीक है, आपको गुननखंड करने हैं, तो आपको सबसे जो प्रथम 5 प्राकर्तिक संख्याओं कौन सी होती हैं, तो देखो, अब हमें करना कहा है, पहली 5 प्रा से निकालना है, दो का निकालना है, तो दो को यहां पर रखके एक तक लेकर आना है, तो एक दुनी दो होता है, तीन का इस तरीके से निकालेंगे, चार का जब निकालेंगे, तो पहले देखेंगे, चार कौन से पाड़े में आता है, दो के पाड़े में आता है, आता है दो द तो ले ही लिया, फिर इसमें क्या बोलते हैं, दो और दो में से एक बार दो आजाएगा, ठीक है, इस वाले दो में से और इस वाले दो में से एक ही बार दो आएगा, बाकी रहे गया ये वाला दो, फिर रहे गया तीन, और फिर हो गया पांच, तो एक दुनी दो, दुनी चार वर्तिया 12 और 12,5-60, यह इसका LCM आजाएगा, इस तरीके से हमें इस प्रश्न को करना है, अब चौथा प्रश्न, किनहीं दो प्राकर्तिक संख्याओं के कितने सामाने गुनज होते हैं, अब यह तो कहना बहुत मुश्किल है कि दो प्राकर्तिक संख्याओं के सामाने तीन भी हो सकते हैं कितने भी हो सकते हैं यह तो हम इसका उत्तर लिख़े देते हैं अनंद फिर इसके बाद है निमलिखित संख्याओं के महत्तम समापवर्तक और लगुथतम समापवर्तिय ग्याद करें 3 और 8, 4 और 12, 15 और 25, 14, 19, 14, 13 और 17 का तो चलिए करके देखते हैं तो मैं आपको यह यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 हैं तो 5 में से 3 करवाऊंगा, 2 आप अपने आप करोगे उससे पहले आपको एक बार फिर से बता दूँ कि देखिए इसका उतर मैंने अभी आपको बताया था अनंत तो अनंत भी हो सकता है और मेरे हिसाब से 1 भी हो सकता है क्योंकि एक कॉमन फेक्टर तो सभी में ही होता एक नंबर तो इसलिए यह दोनों उतर इसके सही हैं चलिए अब हम करते हैं पांचवा प्रश्न सबसे पहले हमें 3 और 8 का लगुत्तम समाप वर्तर निकालना है लगुत्तम समाप वर्तिय है ठीक है तो 3 का निकालो के पहले कितना आएगा अभी आपको समझाया था एक के पहाडे में हो एक से भाग huge जाएगा एक तीया 3 तो इस तीन का तो आ गया, एक गुणा तीन, ठीक है, और आठ, आठ को करके देखें, आठ, दो से भागो जाता है, हो जाता है, चार दुनी आठ, फिर ये चार भागो जाता है, दो से, दो दुनी चार, फिर ये, एक से भागो जाता है, एक दुनी दो, तो इसके आ गया, दो तो अब इनका आपको क्या निकालना है बताईगे, इनका हमें निकालना है लगुत्तम समाब वर्ति, तो मैंने आपको बताया था जो common होता है, उसको हम एक ही बार लेते हैं, तो इसका जो आएगा, वो कैसे आएगा, देखिए आप, क्योंकि इसमें देखिए, जोड़े तो क गुणा दो, गुणा दो, दो दुनी चार, दुनी आठ तिया, चौबेस, ये इसका एलसियम बन जाएगा, या लगुत्तम समाब वर्ति, बन जाएगा, अब हम HCF देखते हैं, HCF में भी आप देखिएगा, भई, फैक्टर्स तो यही रहेंगे, एक गुणा तीन, और आठ का हो जाएगा, दो गुणा दो, गुणा दो, अब हमें जोड़े बनाने हैं, ठीक है, और एक, एक तो यह जोड़ा बन गया, एक भाहर निकाला आया, और बाकी, कैसे निकलेंगे, तो क्योंकि इसमें तो बाकी कोई जोड़ा बन नहीं रहे रहा, तो इन दोनों का, जो महत्तम समाप वर्तक होगा, वो कौन सा होगा, वो होगा, एक, यह होगा इसका महत्तम समाप वर्तक, यानि जो highest common है, ज़्यादा बार जो common आ रहा है, वो एक ही होगा, इस तरह से आपक का लगुत्तम समाप वर्तक, लगुत्तम समाप वर्तिय, राइटिंग थोड़ी सी खराब है, लेकिन शायद आपको समझ आ जाएगी, तो पहले आप यहाँ पर चार का करें, दो से भाग हो जाता है, हो जाता है, दो दुनी चार, फिर यह एक से भाग हो जाएगा, क्योंकि एक तक लाना होता है हमें, इसी तरह हम बारा को देखेंगे, तो बारा दो के पाड़े में आता है, आता है, दो चिक बारा, फिर यह भी दो से भाग हो जाएगा, फिर यह दो से तो नहीं होगा, तीन से होगा, इस तरह से देखी, common factors क्या आए, चार का तो हो गया हमारे पास एक गुणा दो गुणा दो और बारा का हो जाएगा एक गुणा दो गुणा दो गुणा तीन ठीक है अब लगुतम समापर्तक निगालने के लिए मैंने क्या कहा था पहले हम जोडे बनाएंगे है ना जोडे बनाएंगे हम तो देखिए, अब हमें करना क्या है, इसका लगुतम समावर्तक कैसे करेंगे, हमने ये वाला एक जोड़ा बना दिया, इसमें से एक ले लेते हैं, इसमें से एक ले लेते हैं, और बाकी जो बचे हैं उनको और इसमें से एक, बाकी जो बचे उनको एज़टीज लेंगे, तो इसका लगुत्म समाप वर्तक है, अब महत्म समाप वर्तक निकालने के लिए, फिर दुबारा से आप लिखो के एक गुणा दो, गुणा दो, और बारा का था एक गुणा, sorry, गुणा का निशान आएगा के दो, गुणा दो, गुणा तीन, अब इसका जोड़ा बना, इसका ज एक गुणा, दो, एक इक बार लेना है, दो, जो रह गया उसको हमें नहीं लेना, इसका आया चार, तो महत्तम समापवर्तक इन दोनों का क्या हो गया, यह मैं लिख दू, महत्तम समापवर्तक, ऐसे आपको इसको करना है, एक और करवाऊंगा, बाकी आप अपने आप करेंगे इसके बाद है, पंदरा और पच्चिस, दो संख्या हैं, पंदरा और पच्चिस, इसका आपको क्या करना है, पहले लगुत्तम समापवर्तक निकालना है, लगुत्तम समापवर्तिय, समापवर्तिय, ठीक है, तो वही आप क्या करेंगे, पहले पंदरा का एलसियम निकालें एक Byहाग, होता है, लेकिए 2 से शुरूं करते हैं हमेश्चर, 2 से नहीं,3 से हो जाता है, 3 पंजे पंद्रा, फिर एक तीय, तीन, तो बस आगे करने की जरुर्फ नहीं है, तो पंद्रा का तो आ गया हमारे पास 1 गुणा 3, गुणा 5 25 का करके देखते हैं 2 के पाड़े में नहीं, 3 के पाड़े में नहीं 4 के पाड़े में नहीं, 5 के पाड़े में 5 बंजे 25 और 5 किस पाड़े में आता है? अपने खुद के पाड़े में आता है तो 5 एकम 5 इसका आ गया 1 गुणा 5 गुणा 5, अब आपको लगुत्म समाब वर्तक निकालना याद है ना, जोडे बनाने पहले, एक और एक बन गया ये वाला, ठीक है, इन में से तो एक ले लिया, इस में से एक बार एक बार 5 ले लिया और बाकी ये बचा, और ये बचा, तो एक गुणा 5, 5, पाँच तिया पंदरा, पंदरा पंजे, पिच्छत्तर, ये इसका लगुत्म समाब वर्तक, अब महत्म समाब वर्तक निकालने के लिए, महत्म समाब वर्तक, निकालने के लिए फिर दुबारा से ऐसे ही लिखेंगे 1 गुना 3 गुना 5 और 1 गुना 5 गुना 5 तो अब आपको क्या करना है जोड़े बनाने हैं 1 जोड़ा ये बना 1 जोड़ा ये बना महतम समाब वर्थक में केवल जोड़े वालों को ही लेते हैं बिना जोड़े वालों को नहीं लेते तो इसका आया एक और पांच उत्तर आ गया पांच तो महत्तम समापड तक इसका क्या होगा पांच पंदरा और पच्चिस का जो HCF होगा वो होगा पांच तो ये तो थी आज की वर्कशीट अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बहुत जादा शेयर कीजिए और याद रखेगा करोना बहुत फैल रहा है मास्क अवश्य लगा के रखेगा और अपनी वारी आने पर इसका टीका करान अवश्य कराएं क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहना बनाना है इसी उमीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद